अररिया के सुभाष स्टेडियम में एथलेटिक्स प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। पांच दर्जन से अधिक छात्र और छात्राओं ने प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। सहायक बंदोबस्ती पदाधिकारी अख्तर अली और प्रशिक्षक मोहम्मद शहशाह की देखरेख में प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। नए साल के उपलक्ष्य में आयोजित प्रतियोगिता में प्रतिभागियों ने अपनी प्रतिभा का जौहर दिखाया। वहीं सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी ने कहा कि पहली बार इस स्टेडियम में 1600 और 1000 मीटर की दौड़ में लड़कियों ने भाग लिया। यहाँ की बच्चियां मेहनती और लगनशील हैं।
रेस कराया 100 मीटर और 1000 मीटर लड़कियों का कराया है। ये पहला मैं अररिया की धरती पर इस बच्चों के बीच एक नया जुनून देना चाहता हूं कि आने वाले दिन में ये अररिया के बच्चे अररिया में ही नहीं बल्कि इंडिया में अपना नाम रोशन करें। और मैं उम्मीद करता हूं कि जिस तरह की लगन है यहाँ सभी बच्चे बहुत अच्छे से और अनुशासन के साथ अपने खेल की प्रतिभा दिखा रहे हैं। इसके लिए मैं इस बच्चे का आभार व्यक्त करता हूं और यहाँ की आवामों का भी।
क्या नाम हुआ आपका?
मैं मोहम्मद अख्तर अली, सहायक बंदोबस्त अधिकारी अररिया।
वहीं प्रशिक्षक मोहम्मद शहशाह ने कहा कि इस प्रतियोगिता में ऐसे प्रतिभागी शामिल हुए हैं जो आर्मी और बिहार पुलिस के प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेंगे। इससे पहले भी उनके द्वारा प्रशिक्षित यहां के छात्र छात्राएं आर्मी और बिहार पुलिस की प्रतियोगिता में सफल कर देश की सेवा कर रहे हैं।
सर हमें बहुत खुशी हो रही है। सर हमें बहुत खुशी हो रही है कि काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ पे आर्मी के लिए, डिफेंस के लिए और एथलीट के लिए बहुत सारे बच्चे आ रहे हैं और बहुत लोग यहाँ से सक्सेस होकर आगे भी गए हैं, बहुत सारे विभाग में गए हैं। और अभी हमारे बीच में बहुत ऐसे बच्चे हैं जो इस बार आर्मी में पार्टिसिपेट करेंगे, स्टेट में पार्टिसिपेट करेंगे और नेशनल में भी पार्टिसिपेट करेंगे। बहुत सारे बच्चे हैं जो काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, काफ़ी लगन के साथ कर रहे हैं। मैं बस मैं यही कहना चाहूँगा कि इन लोगों का लगन और मेहनत काफ़ी आगे इन लोगों को ले जाए और अपने बिहार का और अपने में अररिया ज़िले का नाम रोशन करे। यहाँ की बेटी और बेटियाँ सभी पूर्ण तरीके से मेहनत कर रही हैं और अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं। बिहार पुलिस की भी कुछ बच्चियाँ हैं जो काफ़ी मेहनत की हैं और काफ़ी अच्छा रिजल्ट इस बार हम लोग अररिया से देंगे और आशा करते हैं कि ये लोग सभी रिजल्ट दे और काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे। बस इन्हीं बातों के साथ मैं अपना जी मेरा नाम शहंशाह आलम।
क्या नाम क्या नाम हुआ?
महिला वर्ग में 1000 मीटर की दौड़ में रेणु कुमारी ने प्रथम स्थान हासिल किया, जबकि 1600 मीटर की दौड़ में राजेश कुमार प्रथम स्थान पाने में सफल रहे। इसी प्रकार 100 मीटर की दौड़ में बादल कुमार सफल रहे। तीनों विजेताओं को अतिथियों द्वारा मेडल देकर सम्मानित किया गया। पंजाब केसरी टीवी के लिए अररिया से राकेश की रिपोर्ट।